Hello friends, welcome to FSC. आज हम Census of uttar pradesh करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ बेसिक फैक्ट्स जान लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश दिवस कब होता है? 24 जनवरी को। डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? 75, मंडल 18 और ब्लॉक 825। एरिया कितना है? 2,40,928 स्क्वायर किलोमीटर। स्टेट लैंग्वेज कौन सी है? हिंदी और उर्दू। उत्तराखंड से पार्टीशन कब हुआ था? 9 नवंबर 2000 में। Allahabad high court founded on 17 March 1866। विधानसभा में टोटल मेंबर्स कितने हैं यूपी में? 403। विधान परिषद में 100। लोकसभा मेंबर्स कितने हैं यूपी से? 80 और राज्यसभा 31। अब चलिए डायरेक्ट आ जाते हैं सेंसस 2011 उत्तर प्रदेश का। सबसे पहले 2011 में जो पॉपुलेशन थी वो लगभग 20 करोड़ थी और प्रेजेंट पॉपुलेशन लगभग 24 से 25 करोड़ है। ओवरऑल इंडियन पॉपुलेशन का 16.5% यूपी में रहता है। डिकेडल पॉपुलेशन ग्रोथ उत्तर प्रदेश की कितनी है? 20.23%। 2001 से 2011 के बीच में जो पॉपुलेशन ग्रोथ है यूपी की वो 20.23% है। लिटरेसी रेट 67.68 है, जिसमें मेल की 77.28 है और फीमेल की 57.18 है। पॉपुलेशन डेंसिटी 2011 में 829 थी और प्रेजेंट 1001 है। सेक्स रेशियो जो है 2011 में 912 था और प्रेजेंट अभी 1017 है, मतलब ये 2011 से लेके अब तक काफ़ी इम्प्रूव हुआ है। चाइल्ड सेक्स रेशियो 2011 में 902 था और नेशनल एवरेज 2011 में 919 था, मतलब ओवरऑल जो नेशनल एवरेज है उससे कम था यूपी का। अर्बन पॉपुलेशन सिर्फ 22.27 है और 6 साल से कम के बच्चे, उनकी सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन सबसे पहले यूपी में है, फिर बिहार में है। डिस्ट्रिक्ट वाइज कुछ स्टैटिस्टिक्स देख लेते हैं। पॉपुलेशन के हिसाब से सबसे ज़्यादा किस डिस्ट्रिक्ट में पॉपुलेशन है उत्तर प्रदेश की, तो वो इलाहाबाद, प्रयागराज, फिर मुरादाबाद, गाज़ियाबाद, आजमगढ़ और लखनऊ। सबसे कम पॉपुलेशन किन डिस्ट्रिक्ट्स में है, तो सबसे कम महोबा में है, उसके बाद चित्रकूट में है, फिर हमीरपुर में है, फिर श्रावस्ती में है, उस, उसके बाद ललितपुर में है। तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन सेंसस 2011 के हिसाब से किस डिस्ट्रिक्ट में है? इलाहाबाद, प्रयागराज। और सबसे कम किस में है? महोबा में। मैक्सिमम सेक्स रेशियो 2011 के हिसाब से सबसे ज़्यादा कहाँ है? जौनपुर में है, फिर आजमगढ़ में है, फिर देवरिया में है। लीस्ट कहाँ पे है? गौतम बुद्ध नगर, बागपत और हमीरपुर। लिटरेसी सबसे ज़्यादा कहाँ है? गौतम बुद्ध नगर में है, फिर कानपुर नगर में है और औरैया में है। लिटरेसी मिनिमम कहाँ है? श्रावस्ती। ये क्वेश्चन आ चुका है, बार बार आया है कि सबसे कम लिटरेसी कहाँ पे है, तो वो श्रावस्ती में है, फिर बहराइच में है, फिर बलरामपुर में है।
लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स एरिया वाइज सबसे पहले लखीमपुर खीरी है, फिर सोनभद्र है, हरदोई है और सीतापुर है। Smallest districts area wise Sant Ravidas, जिसको भदोई भी कहते हैं। पॉपुलेशन डेंसिटी मैक्सिमम कहाँ की है? गाजियाबाद की। और पॉपुलेशन डेंसिटी मिनिमम कहाँ की है? ललितपुर की है। डिकेडल पॉपुलेशन ग्रोथ सबसे ज़्यादा कहाँ हुई? बहराइच में हुई। और 2011 के सेंसस के हिसाब से एक लाख के ऊपर पॉपुलेशन वाले यूपी में कितनी सिटीज़ हैं? 64। लार्जेस्ट सिटी बाय पॉपुलेशन कौन सी है? कानपुर है। और लार्जेस्ट सिटी बाय एरिया कौन सी है? लखनऊ है। स्मॉलेस्ट सिटी जिनकी पॉपुलेशन एक लाख के ऊपर है उन्हीं को इसमें मतलब काउंटिंग में लिया जाएगा, वो कौन सी है? कासगंज है। इसके बाद कुछ एडिशनल फैक्ट्स जान लेते हैं यूपी की बाउंड्री से रिलेटेड। हम ये देख लेते हैं कि यूपी किन किन स्टेट से बाउंड्री शेयर करता है। सबसे पहले दिल्ली से कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स बाउंड्री शेयर करते हैं? गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद। हरियाणा से सहारनपुर, शामली, बागपत, गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और मथुरा। हिमाचल से एक करता है सिर्फ, वो है सहारनपुर। उत्तराखंड से सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली और पीलीभीत। नेपाल से पीलीभीत, लखीमपुर, बहराइच, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज। बिहार से महाराजगंज, देवरिया, कुशीनगर, बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र। झारखंड से कौन है? सोनभद्र है। छत्तीसगढ़ से कौन है? सोनभद्र है। मध्य प्रदेश से कौन है? आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, इलाहाबाद, मिर्ज़ापुर और सोनभद्र। ये बेसिकली आपका बुंदेलखंड वाला इलाका है। फिर आता है राजस्थान से कौन कौन है? आगरा और मथुरा। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि वो कौन सा यूपी का डिस्ट्रिक्ट है जो कि हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश तीनों के साथ बाउंड्री शेयर करता है, तो वो हो जाएगा सहारनपुर। वैसे कौन सा वो डिस्ट्रिक्ट है जो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और एमपी से कौन सा डिस्ट्रिक्ट जो कि बाउंड्री शेयर करता है वो सोनभद्र है। ये दोनों क्वेश्चन यूपीपीसीएस में कई बार आ चुके हैं, तो आप इसको ध्यान रखिएगा कि हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल से कौन करता है? सहारनपुर। बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़ और एमपी से कौन करता है? सोनभद्र। ऐसा कौन सा यूपी का डिस्ट्रिक्ट है जिसको एमपी तीन साइड से सराउंड करता है? वो है ललितपुर। और यूपी की लॉन्गेस्ट बाउंड्री किसके साथ शेयरिंग है? मध्य प्रदेश के साथ। और शॉर्टेस्ट बाउंड्री किसके साथ है? हिमाचल प्रदेश के साथ। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया है जो कि सेंसस ऑफ इंडिया पे है, ये Census of uttar pradesh पे है। अब यूपी में किसी एग्जाम में सेंसस से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो आई होप आप उसको अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो thank you, it was a pleasure talking to you.